नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल Kalam Study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे हाल ही में बहुत ज़्यादा चर्चित अनुच्छेद 35 ए और अनुच्छेद 370 के बारे में। तो इसके बारे में हम इस वीडियो में संपूर्ण चर्चा करेंगे। तो वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों, अनुच्छेद 35 ए और अनुच्छेद 370 है, यह jammu kashmir से संबंधित है। तो jammu kashmir को हाल ही में केंद्र सरकार ने एक यूनाइटेड टेरिटरी यानी केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है। इसी के साथ में लद्दाख को भी केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है। तो इससे पहले हम अनुच्छेद 35 ए से जुड़ी जानकारी चर्चा करेंगे, उसके बाद में अनुच्छेद 370 के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहे। दोस्तों, वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है, उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो हम ऐसे ही और अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आते रहें। तो अब चर्चा करते हैं दोस्तों अनुच्छेद 35 ए से जुड़ी हुई जरूरी बातों के बारे में। तो पहली जो इम्पोर्टेंट बात है वह है अनुच्छेद 35 ए संविधान का वह अनुच्छेद है जो jammu kashmir विधानसभा को लेकर प्रावधान करता है कि वह राज्य में स्थायी निवासियों को परिभाषित कर सके। तो ये दोस्तों अनुच्छेद 35 ए में लिखा गया है। अब दूसरी जो बात है वह है दोस्तों कि साल उन्नीस सौ चौवन में 14 मई को राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने एक आदेश पारित किया था। इस आदेश के जरिए संविधान में एक नया अनुच्छेद 35 ए जोड़ा जोड़ दिया गया। तो अनुच्छेद 370 के तहत यह अधिकार दे दिया गया, यानी अनुच्छेद तीन जो पैंतीस ए है वह 370 के बिना कुछ भी नहीं है, इससे ही प्रभावित 35 ए है। तीसरी जो बात इंपॉर्टेंट बात है वह है दोस्तों साल 1956 में jammu kashmir का संविधान बना था, जिसमें स्थायी नागरिकता को परिभाषित किया गया था। चौथी नंबर की जो बात है वह है jammu kashmir के संविधान के मुताबिक स्थायी नागरिक वह व्यक्ति है जो 14 मई उन्नीस सौ चौवन को राज्य का राज्य का जो नागरिक रह रहा हो या फिर उससे पहले के 10 सालों से वह राज्य में रह रहा हो तो उसने वह संपत्ति हासिल कर ली हो, वह jammu kashmir का स्थायी नागरिक होगा। दोस्तों, इससे संबंधित हम एक क्वेश्चन सीरीज भी लेकर आएंगे, जिसका अगला वीडियो में आपको जो भी लेकर आएंगे उसमें सभी अनुच्छेद 370 335 से संबंधित जो भी नई जानकारी इसमें जुड़ी है उसका वीडियो लेकर आएंगे। तो आप हमारे चैनल से आप जुड़े रहें। नेक्स्ट है संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत ही जोड़ा गया है अनुच्छेद 35 ए। तो जैसा मैंने आपको ऊपर बताया कि अनुच्छेद 370 के बिना 35 ए का कोई वजूद नहीं है। तो दोस्तों, इसकी जो इम्पोर्टेंट बात है वह है अनुच्छेद 35 ए की वजह से jammu kashmir के नागरिकों के पास दोहरी नागरिकता का अधिकार है, यानी उनके पास jammu kashmir की नागरिकता भी होगी, उसी के साथ में भारत की नागरिकता भी उनके पास होगी। नेक्स्ट है अनुच्छेद 370 की वजह से jammu kashmir में अलग झंडा होगा, अलग संविधान चलता था, अभी इसको उठा दिया गया है तो अभी नहीं चलता है। दोस्तों Article 370 के कारण कश्मीर में विधानसभा का कार्यकाल छः साल का होता है, जबकि अन्य राज्यों में पाँच साल का होता है। ये पहले दोस्तों अनुच्छेद 370 में वर्णित किया गया था। Article 370 के कारण भारतीय संसद के पास jammu kashmir को लेकर कानून बनाने का अधिकार बहुत ही सीमित थे। वह तीन चार क्षेत्रों में ही जो भारतीय कानून है, भारत का संविधान है, वह वहाँ पर लागू होता था। बाकी jammu kashmir के विधानसभा के द्वारा जो अपने कानून बनाए हैं वही लागू होते थे। दोस्तों संसद में पास कानून jammu kashmir में तुरंत लागू नहीं होते हैं। शिक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, मनी लॉन्ड्रिंग विरोधी कानून, काला धन विरोधी कानून, भ्रष्टाचार विरोधी कानून कश्मीर में लागू नहीं थे। इससे यहाँ ना तो आरक्षण मिलता था और ना ही न्यूनतम वेतन का कानून वहाँ पर लागू था। बात करें दोस्तों संविधान में नहीं है आर्टिकल 35 ए का जिक्र, तो संविधान में इसका कोई भी जिक्र नहीं है। ये राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने अपनी सब विवेक से इसको लागू किया था। दोस्तों आर्टिकल 35 ए का जिक्र संविधान में नहीं है। हालांकि संविधान में आर्टिकल 35 ए स्मॉल ए का जिक्र जरूर है, लेकिन इसका जम्मू एवं कश्मीर से कोई सीधा संबंध नहीं है। दरअसल इसे संविधान के मुख्य भाग में नहीं बल्कि परिशिष्ट अपेंडिक्स में शामिल किया गया है। 14 मई दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रपति के आदेश से आर्टिकल 35 ए को संविधान में जगह मिली थी और 14 मई उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन जो राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे उनके आदेश पारित किया था। इस आदेश के जरिए भारत के संविधान में एक नया अनुच्छेद 35 ए भी जोड़ दिया गया था। अब बात करते हैं दोस्तों अनुच्छेद 370 के बारे में। तो अनुच्छेद 370 के बारे में हम चर्चा करते हैं। इससे पहले आपको बता दूं कि वीडियो को आपने शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें, जिससे सभी तक ये महत्वपूर्ण जानकारी पहुंचती रहे। तो अगला वीडियो जो हम लेकर आने वाले हैं वह होगा दोस्तों अनुच्छेद 370 और 35 ए में जो हाल ही में बदलाव किए गए हैं उन सभी बदलावों को लेकर वह वीडियो होगा, तो उसमें संपूर्ण जानकारी हम देंगे। तो हमारे साथ आप यूं ही जुड़े रहें। तो 370 अनुच्छेद है वह क्या कहता है, तो ये दोस्तों ये अनुच्छेद jammu kashmir को एक विशेष अधिकार देता है। इसके मुताबिक भारतीय संसद jammu kashmir के मामले में सिर्फ तीन क्षेत्रों यानी रक्षा क्षेत्र में, विदेशी मामले में और संचार के लिए कानून बना सकती है। इसके अलावा दोस्तों किसी कानून को लागू करवाने के लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकार की मंजूरी चाहिए होती है, मंजूरी लेनी होती है। तो ये है अनुच्छेद 370 में लिखा गया है। तो अनुच्छेद 35 ए के दोस्तों मायने क्या है, तो अनुच्छेद 35 ए है, इसके बारे में आपको मैंने ऊपर भी बता दिया। अब फिर जो नई जानकारी है वो भी देख लेते हैं कि अनुच्छेद 35 ए से jammu kashmir राज्य के लिए स्थायी नागरिकता के नियम और नागरिकों के अधिकार को तय होते हैं। वहीं 14 मई उन्नीस सौ चौवन के पहले जो कश्मीर में बस गए थे वही स्थायी निवासी माना जाएगा। दोस्तों वह व्यक्ति जो जम्मू और कश्मीर का स्थायी निवासी नहीं है राज्य में संपत्ति नहीं खरीद सकता, यानी वहाँ की जो संपत्ति है वह खरीद कर अपने नाम पर नहीं करवा सकता है। अगली जानकारी है, वह व्यक्ति जो jammu kashmir का स्थायी निवासी नहीं है जम्मू और कश्मीर सरकार की नौकरियों के लिए भी आप आवेदन नहीं कर सकता, यानी वहाँ की राज्य सरकार में जो भी वैकेंसी निकलती थी उनके लिए केवल jammu kashmir के व्यक्ति ही आवेदन कर सकते थे, तब वही वहाँ पर नौकरी करते थे। दोस्तों वह व्यक्ति जो जम्मू और कश्मीर का स्थायी निवासी नहीं है, जम्मू और कश्मीर सरकार के विश्वविद्यालय में दाखिला नहीं ले सकता और नहीं राज्य सरकार द्वारा कोई वित्तीय सहायता प्राप्त कर सकता है। तो ये दोस्तों वहाँ पर जो केंद्र के द्वारा यूनिवर्सिटी चलती थी उनमें तो दाखिला ले सकते थे, लेकिन वहाँ के जो विश्वविद्यालय या स्कूल हैं वहाँ पर एडमिशन नहीं ले सकते थे। नेक्स्ट है, हालांकि धारा 370 में समय के साथ साथ कई बदलाव भी किए गए हैं। उन्नीस सौ पैंसठ तक वहाँ राज्यपाल और मुख्यमंत्री नहीं होता था, उनकी जगह सदर ए रियासत और प्रधानमंत्री हुआ करते थे, जिसे बाद में बदल दिया गया। इसके अलावा दोस्तों पहले jammu kashmir में भारतीय नागरिक के जाने पर उसे अपने साथ अपना पहचान पत्र रखना जरूरी होता था, लेकिन बाद में विरोध के बाद इसी प्रावधान को हटा दिया गया था। दोस्तों Article 370 हटने के बाद में jammu kashmir में क्या क्या बदलाव आए हैं, उन बदलावों के बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं, तो हमारे साथ आप यूं ही बने रहें। तो बदलाव क्या क्या आए हैं वो देखते हैं दोस्तों कि धारा 370 तो सरकार ने आर्टिकल 35 ए को हटाने का जो हाल ही में ऐलान किया गया है, और इस बिल को पहले राज्यसभा में उसके बाद में लोकसभा में दोनों सदनों में इसको पारित कर लिया गया है। तो राष्ट्रपति अनुमति के लिए भेजा गया जहां पर अनुमति मिलना तय है। तो इनमें दोस्तों बदलाव होने के बाद में क्या क्या बदलाव होंगे वो देखते हैं। तो वह दोस्तों कोई भी खरीद सकेगा संपत्ति, यानी अनुच्छेद 370 राज्य के बाहरी, अब देश का कोई भी जो नागरिक है, भारत का जो भी नागरिक है, वह jammu kashmir में संपत्ति खरीद पाएगा। नेक्स्ट है, अब अलग झंडा नहीं होगा, यानी अब जो jammu kashmir का झंडा है वह तिरंगा झंडा ही होगा, राज्य का जो अलग झंडा है वह नियम समाप्त हो गया है। यानी jammu kashmir का अपना अलग झंडा भी था, वहाँ सरकारी दफ्तरों में भारत के झंडे के साथ साथ jammu kashmir का झंडा भी लगा रहता था। अब jammu kashmir में अलग झंडा नहीं रहेगा, यानी राष्ट्र ध्वज तिरंगा ही jammu kashmir का झंडा होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, पूरे देश की तरह jammu kashmir में लागू होगा हर कानून। जो कानून सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाया जाएगा, लोकसभा राज्यसभा के द्वारा बनाया जाएगा, वह jammu kashmir में भी लागू होगा। दोस्तों Article 370 के कारण देश की संसद को jammu kashmir के लिए रक्षा, विदेश मामले और संचार के सिवा अन्य किसी भी विषय में कानून बनाने का अधिकार नहीं था। तो अभी इसको हटने के बाद में jammu kashmir को अपना अलग संविधान बनाने की अनुमति दी गई थी, लेकिन अब यह सब बदल गया है। दोस्तों राज्यपाल का पद है वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि jammu kashmir को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, तो राज्यपाल का पद वहां पर समाप्त हो जाएगा। इसके साथ ही राज्य की पुलिस केंद्र के अधिकार क्षेत्र में आ जाएगी, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आ जाएगी। तो इसके अलावा दोस्तों बात करें राज्यपाल की जगह वहां पर उपराज्यपाल होगा था। विधानसभा चुनाव jammu kashmir में होंगे, लेकिन लद्दाख में विधानसभा चुनाव वह नहीं होंगी। अगला जो है वह है धारा तीन सौ यानी jammu kashmir राज्य पर संविधान की धारा तीन सौ छप्पन लागू नहीं होती थी। इस कारण राष्ट्रपति के पास में राज्य सरकार को बर्खास्त करने का अधिकार नहीं था, यानी वह राष्ट्रपति शासन नहीं बल्कि राज्यपाल शासन लगता था। लेकिन चूंकि jammu kashmir अब केंद्र शासित राज्य होगा तो अब यह स्थिति भी बदल गई है। दोस्तों बात करें दोहरी नागरिकता खत्म करने की, तो jammu kashmir में अब दोहरी नागरिकता भी नहीं होगी। Article 370 के कारण jammu kashmir में वोट का अधिकार सिर्फ वहां के स्थायी नागरिकों को ही था, जो सारे राज्यों के लोग यहाँ पर वोट नहीं दे सकते थे और न ही चुनाव में उम्मीदवार बन सकते थे। अब दोस्तों वहाँ पर जो वहाँ के जो स्थायी नागरिकों का जो ये दोहरी नागरिकता का कानून है वह भी समाप्त कर दिया गया है। अब बात करें दोस्तों कश्मीर अब होगा केंद्र शासित राज्य, यानी jammu kashmir में दोस्तों अभी तक विधानसभा की सत्तासी सीटें थीं, लेकिन अब राज्य का बंटवारा किया गया है और jammu kashmir को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। दोस्तों केंद्र शासित jammu kashmir की विधानसभा होगी, लेकिन लद्दाख की विधानसभा नहीं होगी। तो कश्मीर विधानसभा वाला केंद्र शासित प्रदेश होगा, तो प्रत्येक विधानसभा का जो कार्यकाल है वह छह साल की जगह पाँच साल हो जाएगा। बात करें दोस्तों लद्दाख की, तो लद्दाख चंडीगढ़ जैसा केंद्र शासित प्रदेश होगा, यानी अभी तक jammu kashmir का हिस्सा रहे लद्दाख को अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है, जहां jammu kashmir की तरह विधानसभा नहीं होगी, इसका प्रशासन चंडीगढ़ की तरह ही चलाया जाएगा। नेक्स्ट है कश्मीर का अलग से कोई दोस्तों संविधान नहीं होगा। तो कश्मीर का अलग से कोई संविधान नहीं होने का कारण क्या है कि अनुच्छेद 370 के हटने के बाद jammu kashmir में मिले विशेष अधिकार को पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया है और केंद्र सरकार के इस फैसले के बाद jammu kashmir में भारतीय संविधान पूरी तरह से लागू होगा। तो इस फैसले के बाद में jammu kashmir का अलग जो अपना अलग जो संविधान था वह समाप्त हो गया, अपना संविधान नहीं होगा। बता देंगे दोस्तों कश्मीर में 17 नवंबर 1956 को अपना संविधान लागू किया गया था तथा अब कश्मीर में Article 356 का भी इस्तेमाल हो सकता है, यानी राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है तथा राष्ट्रपति अपनी स्वविवेक से वहाँ की सरकार को भंग भी कर सकता है। दोस्तों बाहरी राज्य के लोगों को भी नौकरी मिल सकेगी। jammu kashmir में देश का कोई भी नागरिक अब नौकरी पा सकता है। दोस्तों बात करें वित्तीय आपातकाल भी लगाया जा सकता है, यानी भारतीय संविधान की धारा 360 जिसके अंतर्गत देश में वित्तीय आपातकाल लगा देने का प्रावधान है, वह धारा 370 के कारण jammu kashmir पर लागू नहीं होती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। jammu kashmir में भी इसके दायरे में आ जाएगा, वहां पर वित्तीय आपातकाल लागू किया जा सकता है। अब बात करें दोस्तों jammu kashmir की महिलाओं से भेदभाव खत्म होगा, तो Article 370 के खत्म हो जाने के बाद में अब jammu kashmir की महिला किसी अस्थायी निवासी से शादी कर लेती हैं तो उनको संपत्ति का अधिकार मिलेगा। पहले संपत्ति का अधिकार उनको नहीं मिलता था, यानी जो वहाँ की जो महिलाएं थी उनको वहाँ के ही किसी पुरुष से शादी करनी होती थी। नेक्स्ट है Article 370 के खत्म करने के फैसले के बाद अब ये सारी पाबंदियां दोस्तों समाप्त कर दी गई हैं, खत्म हो गई हैं। अब कश्मीर की महिला को किसी अस्थायी निवासी से शादी करने पर भी उसे संपत्ति का अधिकार मिलेगा। तो ये दोस्तों हमने 370 और अनुच्छेद 35 के बारे में जो भी महत्वपूर्ण जानकारी थी वो संपूर्ण जानकारी आपको बता दी है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आपने अभी तक हमारे चैनल Kalam Study को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो ऐसे ही वीडियो लगातार पाने के लिए नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद दोस्तों।